इस वीडियो में हम Leishmania donovani parasite के बारे में पढ़ेंगे। आने वाली दो वीडियोस में ये टॉपिक पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। इस वीडियो में हम इसकी systematic position, habit and habitat और उसके होस्ट के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम पूरी लाइफ साइकिल को समझेंगे and third and last video में हम इसके सिम्टम्स, कॉजेज और इसके प्रिकॉशंस और फाइनली इसका ट्रीटमेंट, ये सभी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो तीनों ही पार्ट्स को आप सीक्वेंस से ज़रूर देखें और जिस भी पैटर्न में मैंने ये अपने नोट्स लिख रखे हैं, अगर आप सेम इसी पैटर्न में एग्जाम में आंसर लिखते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, because ये पैटर्न एक आइडियल पैटर्न है आंसर करने का। पैरासिटोलॉजी यूनिट है BSc 3rd year zoology में, तो जितने भी पैरासाइट्स की लाइफ साइकिल अगर एग्जाम में पूछी जाती है, वो किसी भी पैरासाइट की हो, गुंदी बग हो या फिर ट्रिपैनोसोमा हो, कोई भी पैरासाइट हो, इसकी लाइफ साइकिल जब आप आंसर करेंगे तो यही आइडियल पैटर्न आप फॉलो करेंगे आंसर करते समय। अब हम स्टेप बाय देखते जाएंगे कि कैसे कैसे आपको आंसर लिखना है। पहले आप सिस्टमैटिक पोजीशन लिखेंगे। स्टार्ट करते हैं फाइलम प्रोटोजोआ। ये प्रोटोजोआ से बिलोंग करता है, प्रोटोजोआ फाइलम से, प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर आता है। Class Zoomastigophora, order Kinetoplastida, genus Leishmania, species donovani. तो इस तरह से सिस्टमैटिक पोजीशन आप सबसे पहले बताएंगे किसी भी पैरासाइट की लाइफ साइकिल को डिस्क्राइब करने से पहले। इसमें आपको एक और चीज़ ध्यान रखनी है कि जो जीनस होगा और जो स्पीशीज़ होगी उसको आप सेपरेटली अंडरलाइन ज़रूर करेंगे, because कुछ यूनिवर्सिटीज़ में इसके नंबर भी काट लिए जाते हैं, तो आप अंडरलाइन करना नहीं भूलेंगे, दोनों को अंडरलाइन कर देंगे। फिर जीनस का जो पहला लेटर होता है, जैसे लेहिशमेनिया का एल पहला लेटर आपको कैपिटल लिखना है और स्पीशीज़ का जो पहला लेटर होता है यानी डोनोवानी का डी, ये आपको स्मॉल लिखना है। जीनस और स्पीशीज़ में कुछ दो रूल्स आपको ध्यान रखने हैं कि दोनों को ही आपको अंडरलाइन करना है और जीनस का पहला लेटर कैपिटल लिखेंगे और स्पीशीज़ का पहला लेटर आपको स्मॉल लिखना है। ये बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के रूल्स हैं, ये दो छोटे से रूल्स आप याद रखेंगे जिससे कि आपके मार्क्स कहीं भी डिडक्ट ना हो पाए। Then आप सिस्टमैटिक पोजीशन बताने के बाद दो लाइन में इसके ओवरव्यू के बारे में बता देंगे। लेहिशमेनिया एक तरह का Protozoan parasite है, पैरासाइट यानी डिजीज कॉज करेगा डेफिनेटली, और एक तरह का प्रोटोजोआ है तो Protozoan parasite. ये एक तरह की वेक्टर बॉर्न डिजीज कॉज करता है Leishmaniasis. Leishmaniasis डिजीज ये कॉज करता है पैरासाइट। वेक्टर बॉर्न डिजीज का मतलब क्या होता है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप वेक्टर बॉर्न डिजीजेस के बारे में डिटेल में पढ़ सकते हैं कि वेक्टर्स क्या होते हैं। मैं सिंपली बता देती हूँ कि ऐसी कोई डिजीज जो वेक्टर द्वारा ट्रांसमिट की जा रही हो या स्प्रेड की जा रही हो, ठीक है। तो ये क्या है, ये जो डिजीज है Leishmaniasis, ये सैंड फ्लाई द्वारा ट्रांसमिट की जाती है, यानी Leishmaniasis डिजीज का जो वेक्टर है ये सैंड फ्लाई हो जाएगा। जो भी इन्फेक्टेड सैंड फ्लाई होती हैं उनके बाइट के थ्रू ये आगे पर्सन से पर्सन ट्रांसफर होती चली जाती है। It is named after discoverer Leishmania and Donovan, hence the name is Leishmania donovani. तो दो साइंटिस्ट थे, दो डिस्कवरर थे, लेहिशमेनिया और डोनोवान, इन्हीं दोनों के नाम के अकॉर्डिंग इस पैरासाइट का नाम रखा गया है Leishmania donovani. तो ये थोड़ा सा ओवरव्यू था जो आप स्टार्टिंग में बता देंगे दो लाइन में। आपको ट्रिपैनोसोमा पे, गुंदी बग पे, जितने भी पैरासाइट आपके सिलेबस में है उन सभी पैरासाइट पे आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी, लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप किसी भी पैरासाइट के बारे में इजीली उसके नोट्स को कवर कर सकते हैं। तो इसी सीक्वेंस में लेकिन आपको लिखना है। फिर सेकंड हम लिखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में कि कहाँ कहाँ ये डिस्ट्रीब्यूटेड है, कहाँ कहाँ पाया जाता है। ये बहुत ही एंडेमिक पैरासाइट है, एशिया में, अफ्रीका में, अमेरिकन में ये पाया जाता है। और ये जो पैरासाइट है ये काला जार या फिर ब्लैक फीवर बीमारी कॉज करता है। आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, लेहिस्मेनियासिस डिजीज को ही काला जार कहते हैं और काला जार को ही ब्लैक फीवर कहते हैं। यानी लेहिस्मेनियासिस लिखें आप या काला जार लिखें या ब्लैक फीवर लिखें, तीनों एक ही बात है। तो आप अलग अलग इसको सेंटेंसेस में लिख सकते हैं जिससे कि आपके जो नोट्स हैं वो भी बड़े हो जाएंगे। थर्ड पॉइंट है, आपको हैबिट एंड हैबिटेट के बारे में बताना है कि उसका नेचर कैसा है और कौन से हैबिटेट या वातावरण में वो रहता है। In man they live as an intracellular parasite. Intracellular parasite यानी सेल्स के अंदर, बॉडी के अंदर जो पैरासाइट लिव करता हो। रेटिक्यूलो एंडोथीलियल सिस्टम में ये रहते हैं इंसान के अंदर, यानी मैन के अंदर। तो ये रेटिक्यूलो एंडोथीलियल सिस्टम क्या है? ऐसा सिस्टम है हमारी बॉडी का जहाँ पे मैक्रोफेजेस या डब्ल्यू बी सीज आपको मिल जाएंगे। आई होप आपको डब्ल्यू बी सी या मैक्रोफेजेस के बारे में पता होगा। तो ये एंडोथीलियल सिस्टम है जिसमें कि लिवर सेल्स, स्प्लीन और बोन मैरो में ये जो पैरासाइट है पाया जाता है। वेक्टर इस पैरासाइट का क्या है? सैंड फ्लाई, जो हम ऊपर ही आपको बता चुके हैं कि इस डिजीज का यानी इस पैरासाइट का जो वेक्टर है ये सैंड फ्लाई है। थॉमस आर्जेंटीप्स, ये नाम भी आप मेंशन कर देंगे। देन नेक्स्ट देखते हैं आप मॉर्फोलॉजी, आपको हेडिंग डालनी है, मॉर्फोलॉजी आपको डिस्क्राइब करनी है। इस पैरासाइट के दो फॉर्म हैं, यानी दो स्टेजेस में पाया जाता है। ए मैस्टिगोट जो कि मैन में पाया जाएगा और प्रोमैस्टिगोट जो कि सैंड फ्लाई में पाया जाएगा। तो पैरासाइट के दो फॉर्म हैं, दो स्टेजेस हैं, ए मैस्टिगोट और प्रोमैस्टिगोट। ए मैस्टिगोट जो है ये मैन में पाया जाता है और प्रोमैस्टिगोट सैंड फ्लाई में। तो आपको एक एक दोनों को डिस्क्राइब कर देना है। पहले हम ए मैस्टिगोट को डिफाइन करते हैं। ए मैस्टिगोट को हम लेहिशमेनियल फॉर्म भी कहते हैं। ये माइक्रोस्कोपिक होता है, इसके पास कोई भी फ्लैजेला नहीं होता। फ्लैजेला यानी मूवमेंट करने के लिए, लोकोमोशन के लिए जो स्ट्रक्चर होता है, फ्लैजेला नहीं होता। स्फेरिकल या ओवल शेप की बॉडी होती है। इंट्रासेलुलरली प्रेजेंट होता है रेटिकुलो एंडोथेलियल सेल्स में, जो कि हम ऊपर ही डिस्कस कर चुके हैं, यानी लिवर सेल में, स्पिलीन में, यहाँ यहाँ पाया जाता है मैन के अंदर। फिर देखते हैं न्यूक्लियस सेंट्रल होता है, सेल मेम्ब्रेन जो होती है काफ़ी डेलिकेट होती है, काइनेटोप्लास्ट और एक्सोनेमा प्रेजेंट होते हैं। प्रोमैस्टिगोट के बारे में देख लेते हैं। प्रोमैस्टिगोट को हम लेप्टोमोनाड फॉर्म भी कहते हैं और ये सैंड फ्लाई के मिड गट में पाया जाता है। इलोंगेटेड स्पिंडल शेप्ड की इसकी बॉडी होती है। फ्लैजेलम इसमें प्रेजेंट होता है, लॉन्ग फ्लैजेला होता है। A fully form stage measures from 15 to 20 in length, the whole body covered by thin pellicle. तो ये प्रोमैस्टिगोट लेप्टोमोनाड फॉर्म के बारे में आप चीज़ें बता देंगे। फिर आप ये डायग्राम भी बना देंगे कि प्रोमैस्टिगोट फॉर्म कैसा होता है और ए मैस्टिगोट फॉर्म कैसा होता है। ये प्रोमैस्टिगोट फॉर्म हम पढ़ चुके हैं, इलोंगेटेड यानी लंबा होता है, स्पिंडल शेप का होता है, तो आप इस तरह बनाएंगे। इसके पास लॉन्ग फ्लैजेला होता है, ये बनाएंगे आप। ए मैस्टिगोट फॉर्म में इसके पास कोई फ्लैजेला नहीं होता, ओवल शेप का आपको दिख रहा है, इस तरह का आप बना देंगे। Nucleus, kinetoplast, basal body, axonema, ये सब चीज़ें आप मेंशन कर देंगे। फ्लैजेला इसमें है नहीं तो इधर आप फ्लैजेला भी मेंशन कर देंगे। नीचे आप नाम लिख देंगे प्रोमैस्टिगोट फॉर्म और ए मैस्टिगोट फॉर्म। यहाँ तक हमने लेहिशमेनिया की मॉर्फोलॉजी डिस्कस कर ली है। इसी सीक्वेंस में आपको आंसर लिखना है, जितनी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं इतनी चीज़ें आप लिख लेंगे, दोबारा से आप समझ लेंगे इसको, और इसके आगे हम लाइफ साइकिल नेक्स्ट वीडियो से कंटिन्यू करेंगे। Stay tune for the next part. Thank you.